सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है देवेंद्र और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ इस कोर्स के पांचवें वीडियो में। कोर्स का नाम है how to create application without coding. So पिछले वीडियो में मैंने आपको ब्लॉक टैब के बारे में बताया था। ब्लॉक टैब में सबसे पहला सेक्शन रहता है ब्लॉक सेक्शन और दूसरा सेक्शन रहता है viewer section. So viewer section पे आपने बात की थी कि वीवर को मैं ब्लॉक प्लॉट कहता हूँ क्योंकि वहां पे हम ब्लॉक को प्लॉट करते हैं। मैंने आपको बैकपैक का यूज दिखाया था और उसके बाद में मैंने आप जूम इन जूम आउट के बारे में बताया था और उसके साथ साथ मैंने पिछले वीडियो में वार्निंग और एरर्स के बारे में बताया। ब्लॉक सेक्शन में मैंने बिल्ट इन कंपोनेंट को स्किप किया था और स्क्रीन ब्लॉक के ऊपर और एनी कंपोनेंट ब्लॉक के ऊपर मैंने आपसे डिस्कशन किया था। बट आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्ट इन ब्लॉक के बारे में बताऊंगा, Tiny Database का एप्लीकेशन मैं आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। ओके, और उसके साथ साथ हेलो वर्ल्ड जो एप्लीकेशन हमने बनाना स्टार्ट किया इस कोर्स वीडियो में उसका नाम है हेलो वर्ल्ड। उसमें हम और एक फीचर ऐड करेंगे, उसका नाम है Login and registration scheme. पिछले दो वीडियो में हमने एक वेलकम स्क्रीन बनाई थी और वहां पे हमने डिजाइनर टैब के बारे में समझा था, ब्लॉक टैब के बारे में समझा था। तो आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे, जो आज हम सीखेंगे उस सभी का हम यूज करके आज Login and registration screen बनाएंगे। ओके, तो दोस्तों अभी मैंने ओपन कर लिया है हेलो वर्ल्ड का प्रोजेक्ट जो हमने क्रिएट किया था इस कोर्स वीडियो में। अगर आप वीडियो को फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि पिछले वीडियो में हमने स्प्लैश स्क्रीन बनाई थी और उसके साथ साथ हमने यहाँ पे होम स्क्रीन को ऐड किया था। ओके, तो आज की इस वीडियो में हम Login स्क्रीन पे काम करेंगे, तो इसलिए मैं इसका डिजाइन पहले से इंपोर्ट करके रखा हूँ। आपको मैंने बताया था अगर आपको किसी भी स्क्रीन को इंपोर्ट करना है तो आप कहाँ से कर सकते हो, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करके आप स्क्रीन को इंपोर्ट कर सकते हो। सो इस तरीके से मैंने इस स्क्रीन को इंपोर्ट कर लिया है। तो अभी हम क्या करते हैं, डायरेक्टली ब्लॉक्स के ऊपर बात करते हैं, क्योंकि बिल्ट इन ब्लॉक्स को यूज करने से पहले हम जानते हैं Database के बारे में, मतलब Database होता क्या है। अगर Database वर्ड को अगर हम दो हिस्से में डिवाइड करें, डाटा प्लस बेस, तो इससे मतलब क्या निकलता है, डाटा मतलब यूजर का डाटा, जैसे ईमेल आईडी, यूजर आईडी, जो भी यूजर इनपुट करेगा वो। सो बेस मतलब क्या, ऐसी जगह वहां पे डाटा स्टोर होगा। ओके, सो Database मतलब क्या, जो ईमेल आईडी यूजर प्रोवाइड करेगा वो डाटा जहां पे स्टोर होगा उसे हम Database कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे Tiny Database करके एक Database है, और ऐसे मार्केट में फायरबेस Database है, एयरटेबल Database है और बहुत सारे Database है। हम App Inventor में mostly Firebase database, Google sheet और MySQL को यूज करते हैं। फायरबेस और MySQL ये बहुत ही एडवांस के Database है, तो मैं आपको इस कोर्स वीडियो में उसके बारे में नहीं बताऊंगा। फायरबेस के बारे में पूरी वीडियो मैंने पहले से ही अपलोड कर दी है, तो आप जाके वो देख सकते हो अगर आपको देखना है तो। बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा अगर आप इसके बारे में कुछ नहीं जानते तो आपके लेवल के लिए तो आप एयरटेबल Database के बारे में सबसे पहले सीखियो, फायरबेस Database के बारे में वीडियो देखो। सो, अगर हमें डाटा स्टोर करना है यूजर का तो हम उसे दो तरीके से स्टोर कर सकते हैं। एक तो लोकली, सो इसे स्टोर करने के लिए हम Tiny Database का यूज करते हैं, और दूसरे टाइप में आप ऑनलाइन भी डाटा स्टोर कर सकते हो।
जैसे कि यहाँ पे निकल में आता है एयरटेबल database, आप वहाँ पे डाटा स्टोर कर सकते हो, आप गूगल स्प्रेडशीट पे डाटा स्टोर कर सकते हो, आप माई एसक्यूएल पे स्टोर कर सकते हो, आप उसके साथ साथ फायरबेस पे स्टोर कर सकते हो, आप अमेज़न का भी क्लाउड है वहाँ पे भी स्टोर कर सकते हो। बट यहाँ पे फायरबेस, माई एसक्यूएल थोड़े से एडवांस वाले database है, तो उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। यहाँ पे सिंपल सिंपल चीजें वहाँ पे हम बात करेंगे, इसलिए मैं इस कोर्स वीडियो में आपको एयरटेबल database के बारे में बताने वाला हूँ। सो अभी मैं आपको क्या करता हूँ, यहाँ पे सबसे पहले हम Tiny Database को यहाँ पे ड्रैग कर लेते हैं। सो यहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, सिर्फ Tiny Database यहाँ पे सर्च करना है और यहाँ से आपको होल्ड करके आपको स्क्रीन व्यूअर पे ड्रैग करना है। तो जिस भी कंपोनेंट की आपको प्रॉपर्टी ओपन करनी है सो उस कंपोनेंट पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हो Tiny Database की प्रॉपर्टी यहाँ पे ओपन हो चुकी है। सो यहाँ पे हम कुछ करेंगे नहीं, ओके, इसके बारे में ज्यादा मत जानियो। जब आप आगे जाओगे आप इसके बारे में पढ़ोगे और, और जब आप practical चीजें करोगे तब आपको इसके बारे में खुद का खुद समझ में आएगा, ओके। तो अभी हम जाते हैं ब्लॉक सेक्शन में और जानते हैं बिल्डिंग ब्लॉक्स के बारे में, और उसके साथ साथ हम Login एंड registration स्क्रीन को भी कोड करते हैं। तो अभी हम बिल्ट इन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आपको कंट्रोल का करके एक ऑप्शन मिलता है। सो कंट्रोल को हम condition blocks भी कहते हैं। सो कंडीशन मतलब क्या, जब भी हमें एप्लीकेशन में कंडीशन डालनी है तब हम इसका यूज करते हैं। यहाँ पे हम एग्जांपल लेते हैं कि जब भी हम बोलते हैं ना कि if this thing happen then we will do this, इसको मैं Hindi में समझाता हूँ। अगर ये चीज हो ही तो हम ये चीज करेंगे, नहीं तो हम वो चीज करेंगे, ओके। सो यहाँ पे भी उसका हमें ब्लॉक देखने के लिए मिलता है, मतलब if this thing happen then we will do this, अगर वो चीज नहीं होती तो ओके। तो अगर हम इसे प्रैक्टिकली यूज करें तो हम कैसे कर सकते हैं। देखो जैसे भी मैंने आपको बताया था, जब भी आप एप्लीकेशन बनाओगे तो सबसे पहले उसकी स्टोरी लाइन बनाइयो। सो अभी मेरे स्टोरी लाइन में क्या है, तो यहाँ पे मैं यूजर से फर्स्ट नेम लूंगा, उसका लास्ट नेम लूंगा, उसका ईमेल आईडी लूंगा और उसका पासवर्ड लूंगा। जब यूजर ये सारे डिटेल्स मुझे प्रोवाइड करता है तो सबसे पहले मेरी स्टेप रहेगी कि मुझे चेक करना है कि उसने सारे डिटेल्स भरे हैं कि नहीं, नहीं तो मैं उसको एरर शो करूंगा, और अगर उसने सारी चीजें भरे हैं तो मैं उसको database में स्टोर करूंगा। ये हुए हमारी स्टोरी लाइन। अगर नहीं किया होगा तो हमें उसे एरर शो करेंगे। सो एरर शो करने के लिए हम यहाँ पे नोटिफायर का यूज करते हैं। सो यहाँ पे नोटिफायर कंपोनेंट देखने के लिए मिलेगा, उसका यूज करके आप यूजर को नोटिफाई कर सकते हो। सो इसलिए मैं यहाँ पे अभी नोटिफायर को यहाँ पे ड्रैग कर लूंगा। अभी हम ब्लॉक सेक्शन में जाएंगे। जैसे हमारे स्टोरी लाइन के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, अभी चेक करना है कि यूजर ने डाटा फिल किया है कि नहीं। तो जब भी यूजर कार्ड व्यू वन को क्लिक करेगा, लेट सपोज अगर इसको हम नाम देते हैं, सो हमारे स्टोरी लाइन के अकॉर्डिंग जब भी यूजर डाटा यहाँ पे इनपुट करेगा और फिर बाद में यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करेगा, तब हमें चेक करना है कि यूजर ने डाटा यहाँ पे फिल किया है कि नहीं। तो इसलिए मैं ब्लॉक सेक्शन में जाऊंगा और जब भी यूजर क्रिएट अकाउंट बटन पे क्लिक करेगा तब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि यूजर ने डाटा फिल किया है कि नहीं। यहाँ पे हमें कंडीशन देखनी है कि इफ यूजर ने ईमेल आईडी भरी होगी तो अभी सबसे पहले मैं इस सब चीजों को रीनेम कर लेता हूं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए। ओके, सबसे पहले क्या करेंगे, देखेंगे कि यूजर ने फर्स्ट नेम के यहाँ पे कुछ भरा है कि नहीं। तो इसलिए मैं ब्लॉक सेक्शन में जाऊंगा और फर्स्ट नेम के टेक्स्ट में चेक करूंगा कि यूजर ने कुछ भरा है कि नहीं।
तो कैसे चेक करूंगा? तो इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे टेक्स्ट बिल्ट इन में आपको एक टेक्स्ट का ब्लॉक देखने के लिए मिलता है। आपको यहाँ पे एक स्ट्रिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आप स्ट्रिंग डाल सकते हो और फिर बाद में यहाँ पे आपको ज्वाइन का ब्लॉक देखने के लिए मिलता है। ज्वाइन का ब्लॉक मतलब क्या, लेटर सपोज आपको दो वर्ड को ज्वाइन करना है, सो यहाँ पे लेटर सपोज देव और कोहली को ज्वाइन करना है, तो मैं इस ब्लॉक को यूज कर सकता है, ज्वाइन ब्लॉक को मैं यूज कर सकता हूँ। अगर मुझे टेक्स्ट की लेंथ लेनी है तो मैं लेंथ ब्लॉक का यूज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं इज एम्प्टी का यूज कर सकता हूँ। सो इज एम्प्टी मतलब क्या कि ये चीज एम्प्टी होगी, फर्स्ट नेम ही उसने डाला नहीं है, वो एम्प्टी है, तो उसे हमें क्या करना है, नोटिस शो करना है। सो इसलिए मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे शो अलर्ट और इस स्ट्रिंग को यूज कर सकता हूँ। ओके, इस स्ट्रिंग का कंपोनेंट हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैं डालूंगा कि प्लीज एंटर फर्स्ट नेम। फिर बाद में हमें चेक करना है कि उसने लास्ट नेम डाला है कि नहीं, तो वो कैसे कर सकते हैं। फिर बाद में हम सेम ब्लॉक यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे फिर से हमने चेक करना है ना, यहाँ पे फिर से इफ देन की कंडीशन रहेगी। सो इसलिए मैं यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा और इफ एल्स इफ को ड्रैग कर लूंगा। तो मैं यहाँ पे फिर से चेक करूंगा इज लास्ट नेम एम्प्टी। अगर लास्ट नेम में यूजर ने कुछ डाला ही नहीं है तो मुझे क्या करना है, यूजर को शो करना है message please enter last name. तो इतना हो गया। तो सेम चीजें आपको चेक करनी है सभी इसके लिए, तो इसलिए आपको सेम चीजें दोहरानी है। सो इस तरीके से आप कंडीशन चेक कर सकते हो। सो control के बारे में अभी फिर से जानते हैं। सो control में यहाँ पे ज्यादा यूजफुल ब्लॉक मिलेगा इफ देन वाला। सो इफ देन का अभी आपका एप्लीकेशन समझा कि किस प्रकार से हमें यूज कर सकते हैं, चेक करने के लिए करते हैं। सो अगर आपको आप, अगर आपका एप्लीकेशन में कंडीशन चेक करनी है तो आप इफ देन का ब्लॉक यूज कर सकते हो। लिस्ट के बारे में जब हम वीडियो बनाएंगे तब होगा, और फॉर ईच का इसका भी हमें यूज जब हम लिस्ट के बारे में वीडियो बनाएंगे तभी होगा। ओके, फिर बाद में यहाँ पे इफ देन एल्स इसका भी यूज ज्यादा होता है। ये भी condition block है, बट यहाँ पे अगर आपको कंडीशन यहाँ पे डालनी है तो आप इसका यूज कर सकते हो। फिर बाद में यहाँ पे आपको open another screen with screen name का यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। सो अगर आप दूसरी स्क्रीन ओपन करनी है तो आप इसका यूज कर सकते हो। फिर बाद में यहाँ पे open another screen with start value, मतलब लेटर सपोज मुझे कंडीशन होगी कि मुझे यहाँ पे यूजर जो भी फर्स्ट नेम प्रोवाइड कर रहा है, अगर मुझे वो फर्स्ट नेम होम स्क्रीन पे ट्रांसफर करना है तो मैं कैसे करूंगा। सो यहाँ पे स्क्रीन नेम होम दूंगा और यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम दूंगा। तो इससे होगा क्या, जब भी मैं ए ब्लॉक यूज करूंगा तब होम स्क्रीन ओपन होगी और होम स्क्रीन पे ए वाला डाटा चला जाएगा, मतलब फर्स्ट नेम चला जाएगा। और अगर आपको फर्स्ट नेम के साथ साथ लास्ट नेम भी चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे लिस्ट बना के सेंड कर सकते हो।
सो, इस तरीके से आप open another screen with start value का आप यूज कर सकते हो। फिर बाद में आपको नीचे मिलता है क्लोज स्क्रीन, मतलब इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि स्क्रीन क्लोज होगी। तो अभी हम देखते हैं किस प्रकार से डाटा को स्टोर कर सकते हैं Tiny Database में, मतलब यूजर के मोबाइल के अंदर। तो अभी हमें स्टोर करना है database, तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, डिजाइनर टैब में जाऊंगा। तो यहाँ पे हमने Tiny Database को पहले से ही ड्रैग किया हुआ है, तो मैं फिर से ब्लॉक सेक्शन में जाऊंगा। सो Tiny Database के यहाँ पे आप ब्लॉक देखने के लिए मिल रहा है स्टोर वैल्यू, वैल्यू को स्टोर करना है, इसको यूज करना है। ओके, सो इसलिए मैं क्या करूंगा यहाँ पे स्टोर वैल्यू। सो टैग मतलब क्या, सो, आपको पता कैसे चलेगा कि वो फर्स्ट नेम कहाँ पे स्टोर किया है, लास्ट नेम कहाँ पे स्टोर किया है, तो इसलिए आपको यहाँ पे टैग डालना है। सो, मुझे क्या करना है, सो, मैं यहाँ फर्स्ट नेम करके यहाँ पे एक टैग बनाऊंगा और फर्स्ट नेम के टैग में मैं फर्स्ट नेम की वैल्यू स्टोर करूंगा। ओके, अगर मुझे लास्ट नेम स्टोर करना है तो मैं लास्ट नेम यहाँ पे टैग दूंगा और लास्ट नेम को यहाँ पे स्टोर करूंगा। अगर सेम मुझे अगर पासवर्ड स्टोर करना है तो मैं पासवर्ड यहाँ पे टैग दूंगा और पासवर्ड को स्टोर करूंगा। और ईमेल स्टोर करना है तो मैं यहाँ पे ईमेल दूंगा और ईमेल को स्टोर करूंगा। तो let us suppose जो आपने डाटा स्टोर किया है database के अंदर, उसको अगर आपको कॉल करना है तो आप एक्सेस कर सकते हो by using this block get value. So let us suppose अगर आपको चाहिए कि यूजर के फर्स्ट नेम ने आपने कौन सी वैल्यू स्टोर की थी, तो आप यहाँ पे फर्स्ट नेम का टैग देके आपको वो वाली वैल्यू मिल सकती है। अगर आपको सारा डाटा क्लियर करना है तो आप क्लियर ऑल, वो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। जब भी डाटा स्टोर होगा तब क्या करेंगे, हम स्क्रीन को ओपन करेंगे, होम स्क्रीन को। तो ये था आज का वीडियो। सो नेक्स्ट वीडियो रहेगी एयरटेबल database के बारे में। अगर आपको इस कोर्स वीडियो से कुछ वैल्यू मिलती है तो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और उसके साथ साथ कमेंट भी कीजिए कि आपको क्या पसंद आया, क्या पसंद नहीं आया। जो मैंने चीजें इस वीडियो में की वो आपको भी करनी है और वो करके आपको प्रोजेक्ट फाइल मतलब aia file आपको शेयर करने हैं व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है और इस कोर्स के नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। So till then be happy, keep coding.